ताजनगरी में बंदरों के आतंग से सभी वाकिफ हैं इसके बावजूद यहां आप किसी बंदर को मार नहीं सकते अगर आपने बंदर मारा तो आपको जेल भी हो सकती है आगरा के एक युवक के RTI के माध्यम से किये गए कुछ सवालों का जवाब देते हुए सरकार ने इसकी जानकारी दी है सरकार ने RTI के जवाब में एक सरकुलर जारी कर बंदरों के आतंग से मुक्ति दिलाने की बात भी कही है पुर्य दिलारों को इसमें सबसे बड़ी बात जो निकल कर आई है उन्हें कि नारावी 13. जुक्ति अपरसम से बड़ी चीज यह है कि एक जे यह जो आम नाग्रिक है यदि बंदर उसके भाम्ला करता है तो आपनी रक क इस तरह से करेंगा तो इसमें सबसे वड़ी चीज ये है कि एक जो आम नागरिक है यदि बंदर उसके हमला करता है तो वो आम नागरिक अपनी रक्षक किस तरह ऐसे करेगा और यदि वो सेल्ड प्रेज में माली जे बंदर को गंडे से मारता है इस दोरान बंदर गिर जाता है या उसके लग जा सब्सक्रावियों है तो मेरा सवाल उत्तरक्रण से ही ये फिरीच कित्रों में सरकार इसके लिए क्या उपाए करका रहे हैं कि उत्तर प्रदेश का कांउन इस से कूछ अलग है यहाँ अगर बंदर इंसान को Shark तो इन्सान कुछ बंदर बंद्र जीव की शोणी में आता है और उसे मारना अपराद है लेकिन यहां कई सवाल उठते हैं तो शहर में क्या कर रहा है और उनकी संथ्धा क्या है और उनसे बचने के लिए इंसान के लिए क्या किया जा रहा है RTI एक्टिविस्ट की शिकायत के बाद जहां शासन ने इसके उपर एक सेकुलर जाली कर अपनी बाद खत्म कर दी है वही आज ताज नगरी आगरा आज भी बंदरों के आतन से जूद रहा है देखना यह होगा चैट प्रदेश के वातनों को बंदरों के आतन से निजात मिल पाएगी आगरा से तीटी भारत के लिए मैं अमना श्यस्वार